ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। अहिंसा परमो धर्म की। आचार्य गुरुवर श्री कुंद कुंद भगवान की, आचार्य गुरुवर श्री ज्ञान सागर मुनि महाराज की। प्राय प्रथमान योग में चक्रवर्ती का, अर्धचक्री का जीवन चरित्र आप लोगों को पढ़ने के लिए मिलता है। झालर चलाए, क्योंकि ये महापुरुष होते हैं, इनको न पसीना आता है और न ही सीने में कभी दर्द होता है। जो आज 7-8 साल का भी लड़का नहीं और इसको सीने का दर्द हो रहा। अब मैं इनको इसलिए उठा रहा हूँ, महापुरुषों में ये भी एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। तीर्थंकरों के पुत्र भी होते हैं। युग के आदि में वृषभनाथ भगवान हुए और उनके ज्येष्ठ पुत्र के रूप में इनका जन्म हुआ। सुनते हैं ये सर्वार्थ सिद्धि से आए। ये सारे के सारे वैभव होने के उपरांत भी कुछ बंधन, कुछ mariyadaye इनको भी गृहस्थ होने के नाते करना पड़ता है। वह एक प्रसंग आपके सामने रख रहा हूँ, इसके बारे में आपको सोचना है। ये जब इनको चक्ररत्न की प्राप्ति आयुधशाला में हुई तो फिर यथायोग्य कार्य करके वह बाद में मैं कह दूंगा जब कभी भी, मुख्य रूप से चक्रवर्तित्व के बारे में कह रहा हूँ।
सुनते हैं 60,000 वर्ष दिग्विजय के लिए इन्होंने निकाला था। सुन रहे हो आप लोगों का तो चुनाव एक आध महीने में पूर्ण हो जाता है। ये जीतने के उपरांत तो करेंगे ही, लेकिन जीत के बीच में भी ये कितने व्यवधान आते हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जब आधा युद्ध, एक प्रकार से आधा युद्ध, यूं कह दो युद्ध ही तो कह दे तो और क्या कहें। जब आधा हुआ है दिग्विजय, तो वहां पर विजयार्थ का पर्वत आता है। ये पर्वत बहुत अतिशयकारी रहते हैं और ये हर एक व्यक्ति के काम में नहीं आते। इनके महत्व उसी समय होता है जिस समय महापुरुषों का योग मिलता है। तो जब आधा युद्ध विजय हुआ, इसलिए उसको विजयार्थ पर्वत बोलते हैं। किंतु उस पर्वत को लांग करके उस ओर जो देश राष्ट्र है, जिन्हें खंड है, जिन्हें जीतना इनको शेष है। 6 खंड के अधिपति तो 3 खंड के तो हो गए, कोई बाधा नहीं हुई, लेकिन इस पर्वत के कारण बाधा आ गई। वो यदि चाहें तो उस पर्वत को लांघ करके उस ओर जा सकते हैं। अकेले जाना हो तो जाओ, लेकिन साथ दो सेना है, उस सेना को यदि ले जाना चाहते हो तो यहाँ पर आप रुकिए, और ऐसे नहीं रुकिए सामान्य रूप से, यहाँ पर विधान करिए। है, सुनो तो पहले अभी तो विधान तो करिए, ये संविधान में लिखा हुआ है। आपको भी यहाँ पर विजय यात्रा के लिए निकले हो तो विजय के लिए और सर्वांगीण सेना की सुरक्षा शांति के लिए शांतिनाथ भगवान का शांतिनाथ भगवान तो अभी हुए ही नहीं, शांतिनाथ भगवान नहीं हुए, 16 तीर्थंकर होंगे तो चक्रवर्ती तो प्रथम तीर्थंकर के काल में हुए। अब शांतिनाथ भगवान का क्या नई शांति विधान करके ही आगे बढ़ सकेगी। शांतिनाथ ये लगाया गया नाम है, लेकिन हर एक तीर्थंकर शांति के ही धनी रहते हैं। अब इसके उपरांत 3 दिन का है, 6 दिन का, जो कुछ भी शांति विधान करना है वो कर लेते हैं। ऐसा नहीं कर सकते दो दो बार भोजन करके। हाँ, उनके लिए भी लागू है, शांति मिलेगी तो ऐसा नहीं एकासन कैसे कर ले, नहीं। 3 उपवास शायद हमने सुना, तेदा किया है और पूजन की है, विधान किया है। जो कोई भी विधान के साथ मंत्र आदि हैं उनका सबका उच्चारण करके शांति विधान वहाँ पर पूर्ण कर लेता है। उनके पास ये शक्ति थी, उस विजयार्थ को वह अपने लांग करके जा सकता उस ओर, किंतु यात्रा विजय यात्रा के लिए निकले हैं तो अकेले तो नहीं निकल सकते, सेना के साथ निकले। सेना भी तीन तीन उपवास कर लिए, जैसे अपने अपने कुवत के लिए। चक्रवर्ती के लिए तो 3 दिन का उपवास करके उन्होंने शांति विधान किया था। कोई भी सामान्य सेना है तो कुछ न कुछ तो हो सकता है, वह न हो, ये निरोगी काया वाले हैं, सारे के सारे ऐसे हो, तात्कालिक कुछ न कुछ तो होता है। 6 महीने तक लगातार उस विजयार्थ पर्वत की गुफा से लपटें निकल रही थी, आसमान को छू रही थी। 6 महीने किसको बोलते हैं?
रुको, लौट तो नहीं चलो, लेकिन आगे बढ़ने के लिए पहले 6 महीने के लिए आपको रुकना पड़ेगा यहाँ पर। तब सोच करके ऐसा लगता है चक्रवर्तियों के लिए भी कुछ मर्यादाएं अवश्य दी गई है। 3 उपवास करो, घर में वैरागी है, किंतु चक्र रत्न आगे बढ़ेगा, 3 खंड का विजय और प्राप्त करना है, उसके लिए ये करना अनिवार्य है। और कर लिया। यह प्रसंग अवश्य ही ध्यान देने योग्य था है। इसके साथ साथ उनके लिए ये भी कहा जाता है कि बहुत निरीह थे। देखो ऐसा है, पेट भरने के उपरांत सभी लोग निरीह हो जाते हैं, किंतु पेट यदि नहीं भरता, ये आश्वासन कम है कि 6 खंड के आप अधिपति हो रहे हैं, और वो भी एक प्रकार से ऋषभनाथ भगवान के द्वारा ही बताया हुआ है। आपको यदि मान लो इसी मोहल्ले का या इसी जिला के जो है विधायक होने की पूरी संभावना हो जाती है, तो पहले से ही आप भंडारा देते हैं क्या नहीं? भंडारा जानते हो? दोनों प्रकार के भंडारा, नोट के बंडल भी खिसका देते हैं। चक्रवर्ती ने तो ऐसा किसी के लिए नहीं दिया, लेकिन वो यह भी एक टैक्स है, ये भी एक कर है, ये मर्यादा है। निरीहता के साथ साथ वे तप आदि करने के लिए भी सशक्त थे। ये उपवास करना, दानम पूजा शील मुवासो सावयानम धम्मो, कि ज्ञान पूजा पहले करो, दान भी करो, शील का पालन भी करो और उपवास भी करो। उपवास का अर्थ अतिक्रमण नहीं करो, पास रहो, अपनी सीमा के बाहर नहीं जाओ। यह उनके लिए पहले से ही बताया गया है। वे इसका पालन अवश्य ही करते थे, क्योंकि यह श्रावकों का धर्म होता है। शील का अर्थ यह होता है, एक प्रकार से ये लिया जाता ब्रह्मचर्य से रहना नहीं, शील का अर्थ स्वभाव होता है। शील 7 प्रकार के, जो कि 5 प्रकार के अनुव्रत होते हैं, 3 प्रकार के गुणव्रत होते हैं, 4 प्रकार के शिक्षाव्रत होते हैं। ये 4 और 3 7 प्रकार के ये सप्तशील ये श्रावकों के हुआ करते हैं और इसका उल्लंघन वे भी नहीं करते थे। वह आप जैसे संकल्प तो नहीं लेते, किंतु इसका उल्लंघन वे नहीं कर सकते, नहीं करते थे। ये कैसे आप कह रहे हो? इसलिए कह रहा हूँ, उनके लिए 6 खंड में 32,000, 32,000, 32,000, इस प्रकार 96,000 पत्नियां बताई। और एक प्रकार से बहुत सावधानी के साथ सुनिए, वे म्लेच्छ खंड से भी जब उनको जीत करके लाते हैं, उस समय उनके लिए वहाँ के म्लेच्छ राजा जो नतमस्तक होकर के 32,000 कन्याओं का दान किया है। रावण तो रावण थे, इसलिए आज तक वह एक प्रकार से अपवाद का पात्र बना हुआ है।
चक्रवर्ती ने 96,000 राजा के बाद कुछ मांग करके और कुछ कन्याओं को मांग नहीं की थी, नहीं समझे? 96,000 ही रखा, ये उनकी सीमा थी, पहले से ही सीमा थी। चाहे मांगने से थोड़े से ही इशारा हो जाता, अनेक और कन्याओं को दे सकते नहीं। 96,000 के बाद एक भी कन्या, एक भी स्त्री को हम स्वीकार नहीं करेंगे, यह एक मर्यादा उनके पास भी थी। एक मर्यादा यह थी, इसलिए उनको अनुवृत्ति नहीं थे, ऐसा हम नहीं कह सकते। 6 खंड के बाद भी वह और किसी के ऊपर आक्रमण करके उनके खंडों को एक और 6 खंड में मिला ले। अनेक राष्ट्र आज अड़ोस पड़ोस के राष्ट्रों की ओर देख करके अपने राष्ट्र में समाहित करना चाहते हैं, उसके नाम लेने की कोई आवश्यकता नहीं, आप लोग जानते हैं, आप ही लोग तो आकर के हमें बता देते। लेकिन चक्रवर्ती किसी एक खंड की ओर, एक आधा खंड की ओर भी आक्रमण नहीं किया। यदि करते मिल जाता, लेकिन वहां पर भी 6 खंड उस सीमा के बाहर वहां पर भी है चक्रवर्ती आदि, इसलिए वे इसको होने नहीं देंगे और ये किसी प्रकार से करने नहीं देंगे। देखो भैया, आपके सामने थाली है तो उसी थाली को देखो, अड़ोस पड़ोस की थाली देखना पंगत में बैठ करके अच्छा नहीं माना जाता।